Hello friends, dear students, daily hot current affairs का आज का एक नया episode हम सबों के बीच आ चुका है। आज है 11 जनवरी 2018 और आज के कुछ चुने हुए प्रश्न जिन्हें हमें जानना चाहिए इस तरह से। किस देश ने भारत के प्रधानमंत्री को अपने देश का सबसे बड़ा नागरिक सम्मान देने की घोषणा की? नीति आयोग ने अपना पहला हेल्थ सर्वे जारी किया है। कौन सा राज्य इसमें टॉप पे और सबसे बॉटम पे? तीसरा क्वेश्चन, इंटरनेशनल बर्ड फेस्टिवल कहाँ हुआ? चौथा क्वेश्चन, कृष्णा सोबती को देश के सबसे बड़े साहित्य पुरस्कार से नवाजा गया, यह कौन सा पुरस्कार है? और अंत में विंटर ओलंपिक में भारत के ध्वजावाहक कौन रहे? तो चलिए आज के इस सेशन की शुरुआत करते हैं इस पहले बड़े बड़े प्रश्न से, जो एग्जाम में एक डेफिनिट प्रश्न है। आप इसे जरूर नोट डाउन करें, काफी लोगों ने इसे जान समझ लिया होगा, क्योंकि आज के अखबार में ये आधे पन्ने का हेडलाइन है। किस देश ने अपना सबसे बड़ा नागरिक सम्मान हमारे प्रधानमंत्री को देने की घोषणा की? तो इसका आंसर है फिलिस्तीन। भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी तीन देशों की खाड़ी यात्रा पर हैं। इनमें यूएई, ओमान और अंत में फिलिस्तीन का पड़ाव रहा है। और आज अखबार में यह बड़ा हेडलाइन बना क्योंकि फिलिस्तीन का सबसे बड़ा नागरिक सम्मान grand collar of the state हमारे प्रधानमंत्री को दिया गया, यानी इस देश का सबसे बड़ा सिविलियन अवार्ड। आप जानते हैं कि फिलिस्तीन के साथ भारत के लंबे संबंध रहे और इसराइल के साथ अपने विवादों के कारण ये देश विश्व भर में चर्चा का कारण रहा है। फिलिस्तीन ने अपने आप को 1988 में स्वतंत्र घोषित कर दिया गया था और भारत उन गिने चुने देशों में से है जिसने फिलिस्तीन को एक स्वतंत्र देश के रूप में मान्यता दे रखी। ऐसे में इस मान्यता के बाद फिलिस्तीन जाने वाले श्री नरेंद्र मोदी भारत के पहले प्रधानमंत्री हैं। फिलिस्तीन के राष्ट्रपति महमूद अब्बास ने इस बड़े प्राइज की घोषणा की। आज का दूसरा क्वेश्चन, नीति आयोग ने अपना पहला हेल्थ सर्वे जारी किया। फर्स्ट, वर्ल्ड बैंक के सहयोग से तैयार किया गया ये स्वास्थ्य सर्वे आज अखबारों में हेडलाइन है। इस सर्वे में बताया गया है 20 से अधिक मानक स्टैंडर्ड तय किए गए, जिनमें बच्चे के जन्म, स्वास्थ्य और स्वास्थ्य सेवाओं की उपलब्धता इत्यादि इन सारे स्टैंडर्ड पे एक सर्वे जारी किया गया और राज्यों की स्थिति दर्शाई गई है इस रिपोर्ट में, जिसमें बताया गया है कि नीति आयोग के स्वास्थ्य सर्वे में टॉप पे है केरल, दूसरे पोजीशन पे पंजाब और तीसरे पोजीशन पे केरला है। सबसे नीचे उत्तर प्रदेश है। ये इंपॉर्टेंट है नीति आयोग का पहला हेल्थ सर्वे। हालाँकि ये सर्वे बड़े स्टेट्स, छोटे स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी के आधार पर अलग-अलग तीन कैटेगरीज में निकाला गया है, लेकिन अगर, अगर एज ए होल की बात होगी तो केरला इसमें सबसे टॉप पे और उत्तर प्रदेश सबसे नीचे।
नीति आयोग के सीईओ अमिताभ कांत ने इस रिपोर्ट को जारी किया है। आज का तीसरा प्रश्न, इंटरनेशनल बर्ड फेस्टिवल कहाँ आयोजित हुआ? तो इसका आंसर है उत्तर प्रदेश। दुधवा नेशनल पार्क जो लखीमपुर खीरी में है, वहाँ इंटरनेशनल बर्ड फेस्टिवल का आयोजन किया गया और 200 से भी ज़्यादा ऑर्निथोलॉजिस्ट यानी पक्षी विशेषज्ञ यहाँ पहुँचे। इसका उद्देश्य था इको टूरिज्म को बढ़ाना। अगला अगला प्रश्न आज का, कृष्णा सोबती को देश के सबसे बड़े साहित्य सम्मान से कल नवाजा गया, जो आज के अखबारों का हेडलाइन बना। इसकी घोषणा पहले भी हो चुकी है और मैंने इसे पिछले एपिसोड में बताया भी है, आप शायद इसे जान भी रहे हो, लेकिन आज चूँकि कल ये पुरस्कार दिया गया और आज के अखबारों में आया तो इसकी चर्चा ज़रूरी थी और ये रिवीजन भी हो जाएगा। कृष्णा सोबती को देश के सबसे बड़े साहित्य सम्मान ज्ञानपीठ पुरस्कार से नवाजा गया। ज्ञानपीठ पुरस्कार आप जानते हैं कि तेईस भाषाओं में दी जाती है। बाईस राष्ट्रीय भाषाओं के साथ अंग्रेजी के किसी लेखक को कुल मिलाकर तेईस भाषाओं में यह अवार्ड साल में दिया जाता है किसी सबसे बड़े राइटर को। और इस बार दिया गया 2017 के लिए कृष्णा सोबती को, जो हिंदी की प्रख्यात लेखिका हैं। ज्ञानपीठ अवार्ड पहली बार उन्नीस सौ पैंसठ में दिया गया और पहला पुरस्कार मिला था जी शंकर कुरूप को, जो मलयालम लेखक हैं। पहली महिला जिन्हें ज्ञानपीठ अवार्ड मिला वे थीं आशा पूर्णा देवी, जिन्हें उन्नीस सौ छियासठ में, छिहत्तर में, माफ करें, उन्नीस सौ छिहत्तर में इन्हें पहली महिला लेखिका जिन्हें ज्ञानपीठ अवार्ड मिला आशा पूर्णा देवी थी। अब आज का अंतिम प्रश्न इंपॉर्टेंट है, पिछली बार एसएससी में यह प्रश्न आया था। पिछला ओलंपिक जब ग्रीष्मकालीन समर ओलंपिक रियो में हुआ था 2016 में, तो यह प्रश्न आया था कि ओलंपिक में भारतीय ध्वजावाहक कौन थे, भारतीय टीम के ध्वजावाहक कौन थे, यानी किसने भारतीय झंडे को उठा रखा था जब मार्च पास्ट उद्घाटन समारोह का चल रहा था। तो इस बार विंटर ओलंपिक में भारतीय टीम के ध्वजावाहक यानी मार्च पास्ट उद्घाटन समारोह में जब पूरे देश के टीमों का का चलता है उद्घाटन समारोह, तो उसमें देशों के टीमों का एक मार्च होता है, उसमें भारत की तरफ से शिवा केशवन ध्वजावाहक थे, जो कि ल्यूज एक स्लाइडिंग का गेम है उससे संबंधित है। हालाँकि आज खबर आई है कि शिवा केशवन अपने इवेंट में छत्तीसवें नंबर पे आए। तो आज का ये एपिसोड यहीं पर ख़त्म करेंगे। आप इसे बिल्कुल ध्यान से नोट डाउन करें, बेहद ख़ास इसमें प्रश्न लिए जाते हैं और उनसे संबंधित प्रश्नों को भी ले लिया जाता है ताकि आप किसी भी तरह से इन प्रश्नों को छोड़ें ना आने वाले एग्जाम्स में। बस मुझे यहीं इजाज़त दें। अगर आपने इसे अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक करें और नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें। मुझे इजाज़त दें, आप अपना ध्यान रखें। Take care.